दोचकाय मैं हूँ आपके साथ एमन शो और आप देख रहें KKD News अज़रालते इस वक्त की कुछ बड़ी खबरों की तरफ 24 फर्वरी को सुबा यूक्रेन के लिए तबाही की शुरुआत हो गई थी जब रूस ने तापर तो हमलों की शुरुआत की थी ये जग अभी खत्म नहीं हुई है तबाही का दौट जारी है जग में रूसी सेना ने यूक्रेन के तमाम सरकारी इमारते, स्कूल, अस्पतार और शहर खंडर में तबदील कर दिये रूस ने जो तबाही मचाई अब उससे कदम भी खीचने लगा है बता दे की रूस ने मारियो पॉल्स शहर में एक अस्पतार पर बंबारी कर अपना रुख बदन लिया है एजिंसी के मताबिख बीते दिन यानि गुरुवार को क्रेमिनल की योट से एक बयान चारी किया गया था इसमें साफ तोर पर इस बात से सफ इंकार कर दिया गया था कि रूसी सेना ने अस्पतार पर बंबर साया था वह यूक्रेन के राश्पती जिलिंस्की ने कहा कि बुदवार को एक अस्पतार पर हुए बंबिसफोर्ट में एक बच्चे सहित तीन लोगों की मौत हो गई इसने दुनिया भर में इसकी निंदा हो रही है जनिन्सकी ने बयान के बार क्रेमिनल के प्रवक्ता दिमित्रा पेशकोव से कहा कि रूसी सेना ने इस जंग में आम नागरिकों को टागिट नहीं किया है नहीं उन पर हमला किया है उन्होंने कहा कि क्रेमिनल इस घटना की ज पुदिन का कहना है कि मॉस्कों ने यूक्रेन के मादियम से तेल और गयास का निर्याद जारी रखा है। पुदिन का कमपनिया भारत को तेल पर भारी डिसकांट ओफर कर रहे है। निकलने के लिए एक भय बुकतान तंत्र का निर्मान करने जारी है। बतादे कि अगर ये हो जाता है तब ही भारत के साथ रूस के तेल का व्यपार बहपाएगा। रूसे अला कि भारत का मात्वा में कच्छे तेल का आयात करता है। अपने समाल का करीब सत्तर फीस्द हिस्सा भारत ओपिक देशों से खरीता है। युद से भारत के व्यपार को कोई प्रतियक्ष नुक्सा नहीं होने वाला है लेकिन अप्रतियक्ष रूप से भारत पर युद का काफी असर होने वाला है। दिल्ली में चुनाब आयोग द्वारार नगर निगम के चुनाब टालने और इसके पीछे दी गई दनीलो कुलेकर मुख्यमंत्री अर्वेंद्र केजवार नाराज है। उन्होंने चुनाब आयोग पर केंडर सरकार के आगे जुकने का आरोप लगाया है। मुख्यमंत्री ने शुगरवार को प्रेस कौनफरेंस कर केंडर पर जान बूच कर संसाओं को कमजोर करने का आरोप भी लगाया है। केजवार ने प्रेस वाक्तर की शुरुवात करते हुए कहा कि दिल्ली में नगर निगम ने चुनाब होने से जिसे लेकर राज निर्वाचन आयोग ने नो मार्च को सुभा एक प्रेस कौनफरेंस आमन्च रट की थी कि शाम पांच बजी तक आयोग चुनाब की तारिखों कि शायद देश का 75 सालों के एतिहासिक में ऐसा पहली बार हुआ होगा कि केंद सरकार ने सीधे किसी राज के चुनाब आयोग को चुनाब टालने के लिए कह दिया हो उत्रप्रदेश में कमल खेलने के साथ ही काई रिकोर्ट्स चूच चुके हैं इसमें सबसे पहने एम योगी आदितिनात का नाम आता है जो लगता दूसरी बार मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं आपको बता दें कि 20 मई 1950 को उत्रप्रदेश विधान सबा का गठन हुआ था इन 91 सालों में डेश के 21 मुख्यमंत्री मिलें लेकिन जो रिकोर्ड योगी लिखने जा रहे हैं वो अभी तक कोई भी नहीं लिख सका योगी 5 साल का कारकाल पूरा करने वाले बीजेपी के पहले मुख्यमंत्री भी बने हैं भाजपासाश्र ने पहली बार ऐसा हुआ है कि जब 5 साल तक एक ही व्यक्ति ने मुख्यमंत्री की कुर्सी संभाली है इस चुनाब में योगी आदितिनाथ ने अकेले कई रिकॉल्स बना हैं वो 34 साल से चल रहे नौइडर फाक्टर्स को तोड़ का जीत हासल करने वाले मुख्यमंत्री बने इसके अलावा ऐसा 71 सालों में पहली बार हुआ कि कोई फुल्टर्म सीम लगातार दूशी बार मुख्यमंत्री बनने जा रहा हो उत्यप्रदेश विदान चुब चुनाव में कॉंग्रस का सपूरा साफ हो गया है इस बार प्रदेश में पार्टी की कमान फ्रियांकर गांधी में समाली लेकिन खासा अंसर नहीं दिखा पाई इन सब के बीच मेरित की हसनोप और विदान सबाद सीट की जबरदस्ट चाचा हुई क्योंकि कॉंग्रस ने यहां बिकनी गर्ल के नाम से मशूर अर्चनाग गौतम को उमीदवार बनाया था लेकिन उनका भी जादू नहीं चल सका और हार का साम्मर करना पड़ा अर्चनाग गौतम को 15,000 वोट मेरे और वो तीसरे नंबर पर रही वहीं एक बार फिर से बीजबी विधायक दिनेश कर्टिक ने जीत हासल की है उन्होंने समाजवादी पाची के उमीदवार योगेश वर्मा को हरा दिया है अभिनेट्री और मौरिल आचनाग गौतम ने पिछले साल नेवंबर में कॉंग्रस को जोइन किया था उसके बाद क्या सगार जा रहा था कि उन्हें चुनाव मैदान में उतारा जा सकता है दो महीने के भीतर ही कॉंग्रस ने उन्हें टिकेट दे दिया टिकेट मिलते ही वो सुरखियों में आ गई और उनकी अपनी बिकनी तस्वीरे वारण हो गई कई हिंदुवादी संगठोनों ने इसका विरोध भी किया जुसके बाद उन्होंने कहा कि वो मिस बिकनी 2018 में भारत का प्रतिनिद्व कर चुकी है वो मिस सुत्तर प्रदेश 2014 और मिस कॉस्मो वर्ल्ड 2018 थी उनके इंस्टर्डाम पर तकरीबन 7,28,000 से ज्यादव फॉलोवर्ज हैं जहां पर वो अपने सेंस्टनेशनल डांस वीडियोज भी शेयर करती हैं जहां पंजाब में सभी सीटों के नतीज़ा आ गए हैं और आम आदमी पार्टी को उस फस्ट बहुमत मिल गया है आकरों के मताबिक आम आदमी पार्टी को पंजाब में दो तिहाई बहुमत मिल चुका है और कॉंग्रिस पार्टी को करारी हार का सामना करना पड़ा इसके बाद कॉंग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष नवजोट सिंग सिध्धू ने आमाद्मी पार्टी को जीत की बधाई भी दी है जी हाँ पंजाब में कॉंग्रिस की हार के बाद पार्टी के प्रदेश प्रदेश प्रभारी हरीश चौजी ने हार की जिम्मदारी अपने कंधों पर ले ली है और कहा है कि पंजाब की जन्ता के फैसले का सम्मान करता हूँ वहें सांसर जजबीर गिल के आरोप है और कहा है कि गिल खुद को इस चुनाब में कहा थे वो अकाली से थे इसके साथ ही उन्होंने सिध्धू से स्थीफे पर भी बात की और कहा कि सिध्धू के स्थीफे के बारे में मुझे माुलूम ही नहीं है ये पाजी का अंदरूनी माम इस सेक्टर में बड़ों इलाखे में भारती सिनक आए एक चीता हेलिकॉप्टर दुर्गटना घ्रस्त हो गया हाथ से के बाद से ही बचाव अभियान शुरू कर दिया गया है सुरक्षा बलों की तलाशी दल हेलिकॉप्टर के चालक दल के बचाव के लिए बरफीली इलाकों में पहुच रहे हैं अभी तक मिली जानकारी के अनुसार जिस समय ये हाथसा हुआ उस समय ये हेलिकॉप्टर गुरेज के तुलेल इलाके में अपनी उरान पड़ था इसी बीच अचानक एयर ट्राफिक कंट्रोल ने इसका संपर्क ठूच गया कुछ देर बाद जानकारी मिली कि हेलिकॉप्टर दुर्गटना ग्रस्त हो गया है दुर्गटना की सूचना पाकर भारते सेना और वायो सेना की एक टीम को तुरंत गुजरान नाला इलाके में रेस्क्यू के लिए फेश दिया किया जानकारी के लिए मुताबख हेलिकॉप्टर एक बरफीले पहाड से चकराने के कारे दुर्गटना का शिकार हो गया जिसमें एक पाइलिट की मौत हो गए और सेह पाइलिट की हालक काफी ज्यादा गंभीर बताई जा रही है दुनिया के सरवशेस्ट बल्ले बाजों में से एक विराच कोली ही है जिनको औसद टेस्ट में पचास से ज्यादा का है सिर्फ टेस्ट ही नहीं वन दे और टी ट्वेंटी में भी उनका औसद पचास से उपर ही रहा श्री लंकर के खिलाफ कोली बांगलूरू में होने वाले डे नाइट टेस्ट में उतरेंगे तो निशाने सिर्फ शतक ही नहीं बलकि अपने औसद को भी बेकरार रखने की जिम्मेदारी भी कोली पर ही होगी विराच ने अपने 92 टेस्ट माच में पहली बार पचास का औसद चुआ है तब से क्रिकेट ने सबसे बड़े फॉर्मेट में उनका औसद पचास से नीचे अभी तक नहीं गया बता दे कि विराच अगर श्री लंका के खिलाफ दूसरे टेस्ट में 43 रन से कम आउट हो जाते हैं तो औसद पचास से नीचे हो जाएगा टेस्ट करियर में उनका सर्वश्रेस्ट औसद अब ततका 55.1 तक पहुचा है दक्षिर अफरीका में खिलाफ उनके खिलाफ 292 रन बनाने के बाद उनके औसद से लगता गिरावत आई है विराज के करियर को देखते हुए उन्होंने 100 टेस्ट मेटों में 50.35 की औसद से रन बनाए उन्होंने 169 पारियों में 8007 रन बनाए उनका नाम 27 शतक में 28 अर्ध शतक है बाती रेलवे ने रेल याचियों की सुविदा को ध्यान में रखते हुए गुरुवार को एक बड़ी रहत की घोशना की है रेल मंदवारे आप फिर से लंबी दूरी की यात्रा करने वाले याचियों को कंबल और चादर आधी देने का प्रतिबंद करेगा रेलवे ने याचियों को गुरुवार को बड़ी रहत देते हुए ट्रेनों में चादर, कंबल और परदे प्रतान करने की सुविदा फिर से शुरू करने का आदेश जारी किया है यानि कि अब फिर से ट्रेनों में याचियों को बेच्शीत, कंबल और परदे उपलब्ध हो सकेंगे रेल्वे बोर्ड ने सभी रेल्वे जोन के महा प्रबंदवों को जारी आदेश में कहा कि इन वस्तों की आपूर्ती तदकाल प्रभाव से फिर से शुरू की जाए इसे पहले खाने समेट कोई सुविधाएं दोबारा शुरू भी की जा चुकी हैं बतादे कि याचियों की ये सुविधा ना मिलने की वज़र से काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था गोरगपुर जिले के पीपी गंच उलाके में पुजारी हसन गंच जगाला रेटकार हत्या कर दी गई बताते कि शुक्रवार सुबा कुटिया में बिस्तर पर पड़ी उनकी लाश मिली पुलीस फॉरिंसिक टीम के साथ पहुचकर मामली की जांच में जुड़ गए हैं जानकारी के मुताबिक पुजारी हंस राच पिछले दो साल से पीपी गंच के जंगल अगाही गाव में सहुजा टोला के बाहर कुटिया में रहते थे बता दें कि पुजारी हसं डंच के साथ एक अन्य बंगाल में साधू भी रहते हैं ब्रसपती वार की रात मुरत पुजारी कुटिया के बाहर जमीन पर बिस्तर लगा कर सो रहे थे तो वहीं दूश्य साधू कुटिया के अंदर सो रहे थे सुबा जब दूश्य साधू सो कर उठे और बाहर निकले तो पुजारी का शव बिस्तर में खून से लगपत दिखा तो पुलीस को सूचना दी गई मेरत पुजारी हंस राच की चार बेटियां और एक बेटा भी है पुलीस को शव की हत्या के लिए पीछे संपती विवाद बताया जा रहा है पुलीस की जांच भी संपती विवाद के तरफ से की जा रही है इन खबरों पर फिलहाल बसेताई देश और दिनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साल और देखते रहें खबरों की दनिया जीजीजे ग्रुनिया को अखेखते देखते रहें खबरों की दिथैया औरभों की दिथ tenantsा मेंड़ इ familे हम् सकतने हिए अजाया जोल्त दोके लुई네요 कि म较 दोके आר मां ज्सके दोचे आand को गोगया है कि दो कि रबब Generally बश्तुर गाइस, दो जो घचे को